Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। मनुष्य के शरीर में करीब दो हड्डियाँ होती है और जब वो पूरा एडल्ट हो जाता है तो कुछ हड्डियों की गिनती कम हो जाती है, एक दो हड्डियाँ मतलब इस प्रकार से जुड़ जाती है, तो हड्डियों की गिनती बाद में कम हो जाती है, लेकिन 200 के ऊपर हड्डियाँ होती है। जो मसल्स होते हैं वो करीब 500 होते हैं। जो हमारा पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम का ट्रैक है, गले से लेके हमारा पूरा जो डाइजेशन होता है, ये करीब 32 फीट लंबा है। इसमें अंतड़ियाँ भी इंक्लूड हो जाती हैं। किसी हेल्दी व्यक्ति के अंदर जो खून का वजन होता है वो करीब 10% या उससे ज्यादा भी होता है। यानी मानो कि कोई व्यक्ति आ, की का वजन 70 किलो है तो करीब 7 किलो कम से कम उसके अंदर खून होगा। जो मनुष्य का दिल है, हार्ट है, वो 5 इंच लंबा है, साढ़े तीन इंच चौड़ा है और ढाई फीट ये मोटा है। और एवरेज एक मिनट में 70 बार धड़कता है, यानी एक घंटे में 4200 बार एक मनुष्य का दिल धड़कता है। यानी एक दिन में एक लाख आठ सौ बार धड़कता है। यानी साल में साढ़े तीन करोड़ बार से ज्यादा धड़कता है। और अगर एक मनुष्य की 70 वर्ष आयु रही तो उसके पूरे जीवन में उसका दिल दो सौ छप्पन करोड़ बार धड़का है। ये फैक्ट्स है। जब एक बार दिल धड़कता है तो 74 मिलीलीटर खून सर्कुलेट होता है, उस दिल से निकलता है। यानी करीब एक मिनट में 5 लीटर खून दिल पंप करता है ताकि हमारे सारे शरीर में खून पहुँचे। अगर अब इसको वजन में लिया जाए, क्योंकि करीब करीब एक लीटर खून करीब एक किलो से थोड़ा सा ज्यादा होता है वजन में, तो एक घंटे में ये दिल 300 किलो खून पंप करता है। ये तो आपको मालूम ही है कि खून सर्कुलेट होता है, लेकिन दिल दिल में वापस पहुँचता है और दिल पंप करता है उसको।
एक दिन में 7200 किलो टोटल खून दिल पंप करता है। और शरीर का जो सारा खून है वो तीन मिनट में दिल के थ्रू वापस सर्कुलेट होता है। आप इस तरह मान लीजिए कि इतना काम दिल करता है कि एक दिन में कि मानो आपके पास 122 टन का सामान हो और उसको आप एक फुट ऊँचा उठाए, वेट लिफ्टिंग कर ले। 122 टन यानी 122,000 किलो एक फुट आप उठाए, इतनी ताकत, इतनी एनर्जी उस दिल को लगती है, उपयोग करती है। या और आसानी से अगर एक टन का सामान आप 122 फुट उछा उठा लो, 1000 किलो आप 122 फुट उठा लो, तो जितनी एनर्जी उसमें लगती है उतना आपका दिल एक दिन में काम करता है। जो हमारे लंग्स है, फेफड़े हैं, ये किसी समय करीब साढ़े तीन लीटर हवा एब्जॉर्ब करती है, इनहेल करती है। हम अंदाजे से एक घंटे में 1200 बार सांस लेते हैं, 1200 टाइम्स। और पूरे दिन में करीब 2100 लीटर हवा, हवा एक फ्लूइड है, इसको लीटर में, सीसी में मेजर किया जाता है, लीटर हमको समझ में आता है आसानी से। तो 2100 लीटर हवा एक दिन में हमारे फेफड़े इनहेल करते हैं। और फेफड़ों पर बहुत सारे सेल्स होते हैं, एयर सेल्स, जो हवा को खींचते हैं, मतलब अंदर खींचते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं। और इतने सेल्स होते हैं कि ये टोटल करीब बीस हजार स्क्वायर इंच में फैल सकते हैं। यानी मानो कोई एक साढ़े तीन फुट बाय साढ़े तीन फुट का कमरा हो, साढ़े तीन फुट बाय साढ़े तीन फुट का कमरा हो, उसमें इतने सारे सेल्स फैल जाएँगे, है ना। दूसरी चीज, जो हमारा भेजा होता है, ब्रेन होता है, तो एक पुरुष का जो भेजा होता है वो करीब 1300 से 1400 ग्राम भारी होता है, और स्त्री का थोड़ा सा हल्का होता है, एक किलो का होता है, करीब 1000 ग्राम का। और ये सारे जो नर्व्स है, हमारी नसें हैं, वो सारी स्पाइनल कॉर्ड के साथ अटैच्ड है। और अगर सारी नर्व्स को आप गिन लें जो आँखों तक पहुँचती है, छोटी छोटी नर्व्स, तो टोटल ये एक करोड़ से ज्यादा नर्व्स होती है, नसें होती है।
मानो को एक पूरा एक सिक्योरिटी चारों ओर आपके शरीर पे है। इतनी बड़ी आर्मी किसी की नहीं हुई। हमारी जो खाल है, इसके ऊपर ये भी खाल तीन लेयर्स से बनी हुई है। कुछ जगह ये इंच का एक चौथाई तक मोटा होता है और बाकी जगह ये और पतला होता जाता है। और जो हमारी खाल है, इसमें पसीने निकालने के लिए छोटे छोटे छेद होते हैं, जिसको पोर्स कहते हैं, पेस्पिरेटरी पोर्स। और आपको ताजुब होगा कि हमारे एक स्क्वायर इंच की खाल, यानी एक इंच बाय एक इंच की खाल की एरिया में पैंतीस हज़ार ऐसे पोर्स होते हैं। यानी पैंतीस हज़ार ट्यूब्स है जिससे पसीना बाहर फेंका जाता है है ना? मान लो कि एक छोटा सा पाइप है, अगर इन सबको जोड़ा जाए, जो एक चौथाई इंच लंबा है। ये तो सिर्फ़ एक स्क्वायर इंच की बात हो रही है। जब पूरे शरीर का कैलकुलेशन किया जाता है और ये पाइप लंबा किया जाता है तो करीब 40 मील लंबा पाइप हो जाता है। इतना हमारे शरीर में अपने आप पसीना बाहर फेंकने की, पसीना के साथ जो मैल है शरीर का, वो फेंका जाता है। ये तो थोड़ा ही मैंने बताया हड्डी के बारे में, मसल्स के बारे में, दिल के बारे में, लंग्स के बारे में, खाल के बारे में, है ना। लेकिन अगर आप मनुष्य के शरीर को डिटेल में कभी स्टडी करें तो मेडिक मेडिसिन के भी, एमबीबीएस के भी या उससे और जो ऊँची डिग्रियाँ हैं, एमडीएस है, डीडीएस है, जो डेंटल के हैं, ये सारे जो डिग्रियाँ हैं पूरे शरीर को समझने के लिए सारे कोर्सेज बहुत कम है, है ना। आपको बहुत दूर जाने की जरूरत नहीं है उस सर्वशक्तिमान की बुद्धि को समझने के लिए। आप अपने अंदर ही झांक कर देख सकते हो कि कैसे मनुष्य अद्भुत रीति से बनाया गया है, है ना। अपने आप में मनुष्य का शरीर ही बहुत बड़ा चमत्कार है। परमेश्वर के वचन बाइबल में लिखा है, ऐसे ही ताज्जुब करके एक परमेश्वर का दास पवित्र आत्मा की अगुवाई में लिखता है, मेरे मन का स्वामी तो तू है, तूने मुझे माता के गर्भ में रचा। मैं तेरा धन्यवाद करूँगा इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ। तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूँ। जब मैं गुप्त में बनाया जाता और पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था, तब मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी ना थी। तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे, वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखे हुए थे। और मेरे लिए तो हे ईश्वर, तेरे विचार क्या ही बहुमूल्य है। उनकी संख्या का जोड़ कैसा बड़ा है। यदि मैं उनको गिनता तो वे बालू के किनकों से भी अधिक ठहरते। जब मैं जाग उठता हूँ, तब भी तेरे संग रहता हूँ। कैसे परमेश्वर ने अपनी बुद्धि और कला से मनुष्य को बनाया है, माता के गर्भ से। एक और जगह लिखा है, मैं इसमें से कुछ हिस्सा पढ़ रहा हूँ। हे इब्राहिम, मैं तुझे क्यों कर छोड़ दूँ? परमेश्वर एक व्यक्ति इब्राहिम से कहता है कि मैं तुझे कैसे छोड़ दूँ? फिर कहता है, मैं क्यों कर तुझे शत्रु के वश में कर दूँ? मैं क्यों कर तुझे अदमा की नाई छोड़ दूँ और जबोईम के समान कर दूँ? मेरा हृदय तो उलट पुलट हो गया, मेरा मन प्रेम के मारे पिघल गया है। यह परमेश्वर कह रहा है, मनुष्य को कह रहा है कि मैं तुझे कैसे छोड़ दूँ, मैं तुझे कैसे विनाश के लिए दे दूँ। ये दो नगर थे, अदमा और जबोईम। ये बहुत दुष्ट और व्यभिचारी नगर थे और इसलिए परमेश्वर ने इन पर आग और गंधक बरसाई थी सोदोम और गोमोरा के साथ। तो परमेश्वर कहता है, मैं तुझे कैसे नाश कर दूँ? मेरा हृदय उलट पुलट हो रहा है और मेरा मन प्रेम के मारे पिघल गया है। मैं अपने प्रेम के खातिर तुझे नाश नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने तुझे स्वयं बनाया है, अद्भुत रीति से बनाया है, इसलिए मैं तुझे नाश नहीं कर सकता।
वचन में लिखा है, आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। यही आदि में परमेश्वर के साथ था। सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ है, उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न ना हुई। Prabhu Yishu को एक पदवी दी गई है बाइबल में, परमेश्वर का वचन। वह जगत में था और जगत उसके द्वारा उत्पन्न हुआ और जगत में, जगत ने उसे नहीं पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहण नहीं किया। परंतु जितनों ने उसे ग्रहण किया, उसने उन्हें परमेश्वर के संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास करते हैं। सब कुछ उसने बनाया, सृष्टि को उसने बनाया, मनुष्य को उसने बनाया, अपनी समानता में बनाया। वो आपका सृष्टि करता है और इसलिए आपको विनाश से बचाने के लिए मनुष्य बनकर आया। Prabhu Yishu मसीह मनुष्य की देह धार कर पवित्र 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 परमेश्वर इस धरती पर आया। वो कुंवारी के ज़रिए पैदा हुआ, इसलिए वो पाप रहित है। जीवन भर पाप रहित था, क्योंकि एक पाप रहित बलिदान ही अर्पण हो सकता था हमारे पापों के लिए। और इसलिए कलवरी के क्रूस पर उसने वो बलिदान दिया। मेरे और आपके पापों की सजा अपने ऊपर ले ली, मेरे श्राप को, दंड को, सजा को अपने ऊपर ले लिया और वो दुख और पीड़ा सही जो मुझे और आपको सहनी थी। और तीसरे दिन जी उठा, आज जीवित है, युगानुयुग जीवित है और आपको बचा सकता है। जिसने आपकी सृष्टि की वो आपको बचाने के भी योग्य है और आपको बचाने का इच्छुक है। इसलिए अपने पापों से पश्चाताप कीजिए और Prabhu Yishu पर और उसके क्रूस के महान बलिदान पर विश्वास कीजिए। वो आज ही आपको बचा लेगा। परमेश्वर आपको आशीष दे।